हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel jacpur पे। बच्चों आज के इस वीडियोस में हम डिस्कस कर रहे हैं कक्षा छः का विज्ञान। और विज्ञान का हम लोग पहला चैप्टर लिए हैं हम लोग भोजन, ठीक है। और भोजन में हम लोग देखेंगे बहुत सारे इंपॉर्टेंट ऐसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो बच्चों आप कहेंगे कि सर इसमें तो आपको आंसर दिया हुआ है, तो फिर हम वीडियोस क्यों देखेंगे पूरा? तो बच्चों आपको वीडियोस देखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हम यहाँ पर आपको ट्रिक से आज ही की इस वीडियोज़ में सभी आंसर याद करा देंगे, ठीक है बच्चों। तो वीडियोस काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, वीडियोस को जल्दी से लाइक कर दीजिए बच्चों, क्योंकि आज का इस वीडियोस का टारगेट है हमारा दस लाइक। तो जल्दी से दस लाइक पुराने में आप भी शामिल हो जाइए और जल्दी से वीडियोस को लाइक कर दीजिए। चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो बच्चों हमारा पहला सवाल है, आलू में क्या होता है? ठीक है बच्चों, आपके ऑप्शंस हैं मंड है, वसा है, प्रोटीन है, खनिज लवण है। तो बच्चों हमारे यहाँ झारखंड और बिहार में आलू के पराठे काफ़ी फेमस हैं। ये जब आलू के पराठे बनते हैं तो आलू को क्या किया जाता है, मथा जाता है। देखते होंगे आलू को क्या करेगा, मथेगा, हाथ से लोग मथ देते हैं, ठीक है, जो बनाते हैं वो मथ देते हैं। तो मथना को ही मंडना, आप कभी-कभी मंडना भी बोल देते हैं, मंड दिया गया, आलू को क्या कर दिया गया, मंड दिया गया है, ठीक है। तो इससे आप याद रख सकते हैं कि आलू में क्या पाया जाता है, मंड पाया जाता है, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट सवाल है बच्चों हमारा, आलू में अधिक क्या पाया जाता है? तो आलू में क्या पाया जाता है, कार्बोहाइड्रेट। क्या पाया जाता है बच्चों, कार्बोहाइड्रेट। सबसे पहले बच्चों आपको मैं बता दूं कि कार्बोहाइड्रेट उसमें ही पाया जाएगा जो ज़मीन के अंदर से, जो ज़मीन से निकलता है, ठीक है ना। तो ज़मीन से जो भी पदार्थ निकलेगा उसमें क्या पाया जाएगा, कार्बोहाइड्रेट पाया जाएगा। और आलू कहाँ से निकलता है, ज़मीन से निकलता है। आप देखते हैं ना आलू में मिट्टी लगा होता है, तो वो कहाँ से निकलता है, ज़मीन के अंदर से निकलता है। तो इस प्रकार से हम इसे याद करेंगे, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। अगला सवाल है बच्चों हमारा कि दाल में अधिक मात्रा में पाया जाता है। देखिए बच्चों दाल में पाया जाता है क्या चीज़, प्रोटीन। दाल में अधिक मात्रा में क्या पाया जाता है बच्चों, प्रोटीन पाया जाता है। और बच्चों इसे याद रखेंगे कैसे कि दाल की कमी से बच्चे क्या हो जाते हैं, पतले दुबले हो जाते हैं। दाल के, आ, दाल के कमी से क्या हो जाते हैं बच्चे, पतले हो जाते हैं, जो टीन के जैसा पतले हो जाते हैं। ऐसे याद रखना है आपको, टीन के जैसा क्या हो जाते हैं, पतले हो जाते हैं। तो दाल की कमी से क्या हो जाता है बच्चों में, टीन के जैसा वे पतले हो जाते हैं। तो टीन से आपको प्रोटीन याद रखना है, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट है हमारा, इनमें से किसमें पोषक मूल्य शून्य होता है? इनमें से किसमें पोषक मूल्य शून्य होता है? तो इसका सही जवाब है बच्चों हमारा रुक्षांश। क्या होगा बच्चों, रुक्षांश। अब देखिए बच्चों हम इसे जब बोल रहे हैं तो इसे हम लोग कह रहे हैं क्या, रुक्षांश, रुक, रुक्षांश, रुक यानी रुक गया, क्या हो गया, रुक गया। रुक गया से क्या होता है, शून्य हो गया। रुक गया से क्या हो गया, शून्य हो गया। तो इनमें से किसमें पोषक मूल्य शून्य होता है, तो रुक्षांश में। किसमें होगा बच्चों, रुक्षांश में, ठीक है बच्चों। चलिए अगला सवाल है हमारा, घेंघा रोग किसकी कमी से होता है? तो घेंघा रोग जो होता है, घेंघा रोग क्या होता है बच्चों कि इस तरह से एक मान लीजिए कोई भी ये है तो किसी का गला है ये, ठीक है, तो एक बार फिर से मैं बना देता हूँ। मान लीजिए ये किसी का गला है, ठीक है ना, ये सर हो गया, ये गला है, तो गला में थोड़ा सा सूजन टाइप का हो जाता है, उसे ही हम लोग घेंघा कहते हैं, ठीक है ना। तो घेंघा रोग जो है वो किसकी कमी से होता है? तो घेंघा रोग होता है आयोडीन की कमी के कारण। घेंघा रोग क्या होता है बच्चों? आयोडीन की कमी के कारण होता है। और हमारे भोजन में आयोडीन कौन पूर्ति करता है? तो नमक करता है। नमक के द्वारा ही हमारा, हमारे शरीर में क्या जाता है? आयोडीन जाता है, ठीक है, जिससे हम घेंघा रोग होने से बचे रहते हैं, ठीक है बच्चों। बच्चों घेंघा, घेंघा ना, और इसे अगर आप ट्रिक से याद करना चाहते हो तो घेंघा, घेंघा से एक होता है घेंघा, ठीक है ना। घेंघा नाम का एक छोटा सा जानवर होता है जो कि काफ़ी प्रचलित होता है, पानी में, पानी के बीच में रहता है। तो आपसे याद रखना है कि, कि घेंघा आया डरो ना, घेंघा आया डरो ना, ठीक है, इससे आप याद रखेंगे घेंघा, ठीक है, आयोडीन की कमी से। कौन सा पोषक पदार्थ नहीं है, ठीक है, तो जो जिसमें रुक गया है तो उसमें नहीं होगा, तो यही हो जाएगा आपका रुक छांस, इसमें कुछ भी नहीं मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, हड्डियों एवं दांतों को किसके उपयोग से स्वस्थ रखा जा सकता है? तो हड्डियों और दांतों को किसके प्रयोग से स्वस्थ रखेंगे? तो कैल्शियम। किसके सहयोग से रखेंगे? तो कैल्शियम के सहयोग से हड्डी और दांतों को क्या रखते हैं हम लोग? मजबूत रखते हैं और स्वस्थ रखते हैं। चलिए बच्चों नेक्स्ट सवाल है हमारा कि निम्नलिखित में से किस खाद्य पदार्थ में स्टार्च की अधिक मात्रा पाई जाती है? तो कौन से खाद्य पदार्थ में स्टार्च की मात्रा अधिक पाई जाती है? तो वो है बच्चों आलू में, ठीक है। आलू में जो होता है बच्चों स्टार्च की मात्रा जो है वो अधिक जो है मात्रा में पाया जाता है। अब स्टार्च, अब देखिए यहाँ स्टार्च का ही दूसरा नाम क्या है बच्चों? मंड है। तो यदि मंड दे देता तो आप तो तुरंत पहचान जाते कि इसमें पाया जाता है, लेकिन अब स्टार्च नाम से अगर देगा तो इसे कैसे पहचानेंगे, ठीक है। तो स्टार्च से आपको याद रखना है टॉर्च, क्या हो गया? टॉर्च, ठीक है, टॉर्च तो आप याद रख सकते हैं। अब आलू कहाँ पाया जाता है? तो आलू पाया जाता है ज़मीन के नीचे। तो ज़मीन के नीचे अगर आप शाम के समय जाएंगे या रात में जाएंगे आलू निकालने के लिए तो आपको क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी? टॉर्च की ज़रूरत पड़ेगी, है ना। तो इससे आप याद रखेंगे स्टार्च किस में पाया जाता है? आलू में, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट सवाल है हमारा, धुस्का भारत के किस राज्य का लोकप्रिय भोजन है? तो धुस्का किस राज्य का है? तो बच्चों धुस्का जो है वो हमारा वो झारखंड का लोकप्रिय भोजन है धुस्का, ठीक है, याद रहेगा। चलिए बच्चों नेक्स्ट सवाल है हमारा कि निम्न में से कौन मुख्य रूप से शरीर वर्धक भोजन है? तो बच्चों शरीर का जो वर्धक प्रदान करेगा, जो शरीर के लिए वर्धक होता है वो कौन होता है बच्चों? दाल होता है, ठीक है। तो दाल क्या होता है? शरीर वर्धक भोजन होता है, ठीक है ना। खाद्य तेल नहीं होता है, गाजर भी अकेला नहीं होगा, गेहूं भी नहीं होगा, ठीक है, तो इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट है हमारा मडुआ रोटी लोकप्रिय भोजन है कहाँ का? तो मडुआ रोटी जो है बच्चों लोकप्रिय भोजन हो जाएगा कहाँ का? तो ये हो जाएगा हमारा झारखंड का। मडुआ रोटी कहाँ का लोकप्रिय भोजन हो गया? तो झारखंड का है, इसे याद रखेंगे आप, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा रक्त का थक्का बनने में सहायक है। रक्त का थक्का बनने में कौन सा विटामिन सहायक है? तो विटामिन के, ठीक है, याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है और ये एग्जाम में बार-बार पूछा जाता है, ठीक है ना। तो रक्त के थक्का जमने में जो सहायक विटामिन है बच्चों तो वो क्या है आपका? आ, विटामिन के है, ठीक है।
बच्चों हमारा अगला सवाल है, इस सवाल में कहा जा रहा है त्वचा एवं प्रजनन को प्रभावित करता है, यानी त्वचा और प्रजनन को प्रभावित करने वाला कौन सा विटामिन है? तो विटामिन ई, यानी विटामिन ई की कमी के कारण जो है त्वचा में कुछ बीमारियां हो सकती है और प्रजनन को भी ये प्रभावित करता है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है बच्चों हमारा, नेक्स्ट सवाल में है हमारा त्वचा और आंखों को स्वस्थ कौन रखता है? तो कौन सा विटामिन त्वचा और आंखों को स्वस्थ रखता है? तो बच्चों आंखों को स्वस्थ रखने, रखने वाला विटामिन कौन सा है? तो विटामिन ए है, ठीक है ना। विटामिन ए जो है आंखों को स्वस्थ रखता है। इंपॉर्टेंट सवाल रहेगा आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा विटामिन सी का अधिक, विटामिन सी अधिक पाया जाता है किसमें? तो देखिए बच्चों विटामिन सी जो होता है वो खट्टे फलों में अधिक पाया जाता है, ठीक है। तो जहाँ कहीं भी आपको खट्टे फल दिखेंगे आप विटामिन सी के लिए वहाँ टिक आउट कर सकते हैं। तो नींबू में पाया जाएगा, नींबू खट्टा पदार्थ होता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा इनमें से किस विटामिन की कमी से होने वाला रोग रिकेट्स है, ठीक है। तो रिकेट्स रोग जो होता है बच्चों वो विटामिन डी की कमी के कारण होता है। कौन सी कमी के कारण? विटामिन डी की कमी के कारण होता है रिकेट्स रोग, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा अरंडी, महुआ, सुरगुजा और मूंगफली में प्रमुखता से पाया जाता है। क्या चीज़ पाया जाता है आपको बताना है। तो अरंडी, महुआ और सुरगुजा और मूंगफली में जो है वो प्रमुखता से क्या पाया जाता है? तो प्रमुखता से इसमें पाया जाएगा वसा, ठीक है बच्चों, वसा पाया जाता है, याद कर लेंगे। आलू के कटे भाग पर आयोडीन गिराने से उसका रंग क्या हो जाता है? जब कोई आलू कटा भाग होगा, जब कोई आलू कट काट दीजिएगा, ठीक है, और उस पर जो है आप आयोडीन गिराइएगा, ठीक है, आयोडीन जिस नमक में होता है डालिएगा तो उसका रंग क्या हो जाएगा बच्चों? नीला हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा स्टार्च टेस्ट के लिए प्रयोग किया जाता है। स्टार्च टेस्ट के लिए प्रयोग क्या करते हैं हम लोग? आयोडीन का प्रयोग करते हैं, ठीक है बच्चों, याद रखेंगे। नेक्स्ट है हमारा दंत क्षय हो सकता है। तो दंत क्षय हो सकता है किसकी कमी के कारण बच्चों? तो अभी इसके पहले वाले सवाल में आपने पढ़ा था कि कैल्शियम के कारण जो होता है क्या होता है बच्चों, हमारा हड्डी और दांत मजबूत होता है। तो दंत क्षय होगा यानी दंत का नुकसान होगा, क्षति होगा किसके कारण? तो कैल्शियम की कमी के कारण। यदि आपका कैल्शियम कम हो गया तो आपका दंत क्षय हो सकता है, ठीक है बच्चों। तो बच्चों उम्मीद करते हैं कि आपको आज का ये क्लास काफ़ी पसंद आया होगा। क्लास पसंद आया तो बच्चों वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे यदि बच्चों पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी के बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा अगली वीडियोस के नोटिफिकेशन को पाने के लिए। और यदि आप हमारे चैनल से, यदि आप आपको हमारा ये वीडियोस अच्छा लगा है तो वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। और जल्द ही हम और जो है जल्द ही हम आपके लिए अगली वीडियोस लेकर आएंगे, ठीक है बच्चों। तो चलिए मिलते हैं हम अपने अगले क्लास में। Thank you.